अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome back to my channel. Today I am going to show you how to make hari matar ka dana. जी हाँ दोस्तों, Hari matar ka dana आलू के साथ बनाने जा रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है ये, बहुत क्विक एंड इजी भी है। साथ ही साथ जब आपको शाम की चाय के साथ कुछ ना समझ में आए तो फटाफट आप ये Hari matar ka dana बना के रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों जिसके लिए हमने कढ़ाई चढ़ा ली है और एक टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है और एक मीडियम साइज़ की प्याज को चॉप करके हम इसमें शामिल करेंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसमें हरी मिर्च शामिल करेंगे और बहुत अच्छे से इसको फ्राई कर लेना होगा। साथ ही साथ हम इसमें कटे हुए दो से तीन आलू शामिल करेंगे, जैसा भी आपको खाना हो, कम या ज़्यादा आलू की क्वांटिटी आप कर सकते हैं। बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें Hari matar डालेंगे। ये भी आपकी विश है, आप कम डालना चाहें तो कम डालिए और आलू से अगर ज़्यादा डालना चाहिए तो आलू से ज़्यादा डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ आलू से थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी रखी है और अब हम इसमें नमक शामिल करेंगे। तो वन एंड हाफ़ टी स्पून हम यहाँ पे नमक शामिल करेंगे। अब अपने टेस्ट के मुताबिक शामिल कर सकते हैं। तो दोस्तों एक अच्छा मिक्स दे देंगे और लिड लगा देंगे। हाई फ्लेम पे दस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। तो आइए फ्रेंड्स दूसरी तरफ हम चाय बना लेते हैं, जिसके लिए हमने एक बर्तन चढ़ा लिया है। गैस को ऑन करेंगे और एक कप हम इसमें पानी ट्रांसफ़र कर देंगे। पानी को पकने के लिए छोड़ देते हैं और दूसरी तरफ हम अपने मटर के दाने को एक बार चला लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने लिड खोली और एक अच्छा मिक्स दे देंगे। इसको दो दो मिनट के गैप पे चलाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हाई फ्लेम पे है। आलू को गलने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ना ही मटर को गलने में टाइम लगता है। तो दस मिनट के अंदर ही अंदर ये बहुत अच्छे से गल जाएगा। इसको स्लो फ्लेम पे पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है फिर इसको पकने के लिए। तो हाई फ्लेम पे हम इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। साथ ही साथ हमने थोड़ी सी कोरिएंडर लीफ डाल दी है टेस्ट के लिए। मिक्स देने के बाद वापस से लिड लगाएंगे और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। और दूसरी तरफ दोस्तों हम चाय में डालने के लिए कुछ मसाले और अदरक को कूट लेते हैं। तो ये हमने एक लौंग डाली और साथ ही साथ छोटी इलायची डाली है। इसके साथ ही साथ हम चार यहाँ पे काली मिर्च शामिल करेंगे। ये चार टुकड़े ले लिए हैं हमने अदरक के, छोटे-छोटे आधे आधे इंच के टुकड़े हैं। बहुत अच्छे से हमें इसको कूट लेना होगा। तो ये हमने छोटा हमीम दस्ता लिया हुआ है, इसकी मदद लेते हुए हम बहुत बारीक इसको कूट लेंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही बारीक हमने कूट लिया है इसको और अब हम इसको अपनी चाय में शामिल करेंगे। तब तक पानी में एक अच्छा बॉईल आ चुका है, मिक्स कर देंगे और एक मिनट के लिए हमें और पका लेना है इसको, ताकि अदरक का और मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छे से आ जाए। और अब हम इसमें चाय की पत्ती शामिल करेंगे। तो दो कप हम बना रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पे टू टीस्पून चाय की पत्ती शामिल करेंगे और इसके साथ ही साथ टू टीस्पून ही शुगर यानी कि शक्कर शामिल करेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो फ्रेंड्स एक मिनट के लिए हमने चाय को पकने के लिए रख दिया था और उसके बाद हम इसमें दूध शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स दूध हमने वन थर्ड कप लिया है, एक कप हमने पानी लिया था। आप चाहें तो बराबर क्वांटिटी रख सकते हैं दूध और पानी की।
एक मिनट के लिए हम और छोड़ देते हैं इसको पकने के लिए, ताकि दूध भी हमारा बहुत अच्छे से पक जाए और दाना हमारा मटर का रेडी हो चुका है। हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हम दो कटोरी में इसको ट्रांसफ़र करेंगे क्योंकि हम दो लोग मिलके इसको खाने वाले हैं और साथ ही साथ हमारी चाय भी बन के रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, हम उसको भी स्ट्रेन कर लेते हैं। तो हमने एक कप ले लिया है, स्ट्रेनर लगाएंगे और बहुत ही अच्छे से हम इसको दोनों कप में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा मटर का दाना और बेहतरीन चाय बन के तैयार है। आप भी ठंडक के मज़े लें और, और ये दोनों रेसिपीज़ बना के रेडी करें। आप भी इसको खाएं, एंजॉय करें और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि ये मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। टिल then, अल्लाह हाफिज़, take care, thanks for watching.